कर्सर के बारे में जो आपको कर्सर नजर आ रहा है स्क्रीन पर कर् menor檬此 कर्सर कर्सर का क्यों और स्क्राइब आए कैसे बढ़ा करें जोगतार तो इस के सच्जों का सच्छा करेंश और पर कमण्स या बढ़ा करें esto कर्सर का के इस आह ignoranter करें आपको Is अगर आप modify tool बाज से अगर कोई भी command यूज़ करते हो जैसे कि मैं ये command यूज़ करता हूँ तो यहाँ से सिर्फ आपको pick box नज़र आ रहा है clear है इस तरीके से आप अगर space button escape button प्रेस करोगे तो आपका pick box नज़र नहीं आएगा clear है तो next आते हैं जैसे कि ये चीज़ तो आपको clear हो गया होगा अगर इसके regarding भी कोई doubt होगा तो comment section मैं जरूर पूछना clear है जैसे कि ये वाला जो cursor है हमारा cross है cursor उसका size चोटा है बढ़ा कैसे करें बोर सारी चीज़े भी आपको इस वीडियो में बताएंगे ठीक है simply आपको क्या करना है right click करना है right click करने के बाद आपको options button नजर आ रहा होगा तो options button में आपको जैसे कि यहाँ पर selections में आप आओगे तो यहाँ पर pick box का size चोटा याँ बढ़ा कर सकते हो यहाँ पर आप इस part इधर left side लेके जाओगे तो यहाँ पर decrease होगा और right side लेके जाओगे तो pick box का size increase होगा simply हम medium पर रखते हैं यह हमारा medium पर रखती हैं फिर OK करेंगे तो हमारा आप pick box का size देख सकते हो छोटा है medium है clear है तो अब next आते हैं आप command type करके कैसे use कर सकते हो same चीज तो op options में आएंगे इंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर भी आप simply क्या होगा आपको display में आने के बाद आप यहाँ पर cross hair का size पूछ रहा है तो आप कम करना चाते हो तो कम करते हैंगे left side में जाएंगे अगर बराना चाते हो तो right side में जाके increase भी कर सकते हो clear है तो हम medium रख देते हैं यहाँ पर 30 पे कर देते हैं फिर ok press करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हो हमारा cross hair का size automatic आपको नज़र आ रहा होगा clear है इस तरीके से आप चोटा यहाँ बरा कर सकते हो अगर आपको और चोटा करके आपको दिखाना है तो options में जाते हैं फिर option में प्रेस करने के बाद cross hair का size 4 पे कर देते हैं ok press करेंगे तो आप नज़र आप देख सकते हो हमारा cross hair का size है वो चोटा हो गया clear है इसका size increase करने के लिए simply right click करने के बाद options में जाना है फिर उसका display में आना है display में आने के बाद इसका size आप 31 कर दो increase कर दोगे right side में जाओगे increase होगा left side में जाओगे decrease होगा ok press करने है अपको प्रेस करने के बाद आपको आपका cross hair का तो size है वो बड़ा नजर आने लगेगा अगर इसके regarding अगर आपको कोई भी doubt होगा तो comment section में ज़रूर पुशना so video को like करो share करो and subscribe करो हमारे channel को so thank you for watching our video please do like, share and subscribe to our channel